गुड मॉर्निंग बच्चों, glowofphysics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है बच्चों हाइड्रोजन परमाणु का अवशोषण स्पेक्ट्रम। हाइड्रोजन परमाणु का अवशोषण spectrum, absorption spectrum of hydrogen atom. प्यारे बच्चों, इससे पहले जो है जो मैंने स्पेक्ट्रम की जो है पांच वीडियो आपके लिए बनाई है बच्चों, उसमें मैंने आपको हाइड्रोजन का उत्सर्जन स्पेक्ट्रम भी पढ़ा लिया है बच्चों। बच्चों यहाँ पर जो है बच्चों, अब मैं आपको ABSORPTION SPECTRUM, अवशोषण स्पेक्ट्रम के बारे में बता रहा हूँ बच्चों। बच्चों आपको इसमें ध्यान देना है कि जो ABSORPTION SPECTRUM है और जो इमिशन स्पेक्ट्रम है, अर्थात जो अवशोषण स्पेक्ट्रम है और जो उत्सर्जन स्पेक्ट्रम है, उसमें अंतर क्या है। और उसके बाद बच्चों मैं आपको हाइड्रोजन परमाणु का अवशोषण स्पेक्ट्रम भी बताऊंगा बच्चों। तो बच्चों सबसे पहले आपको देखना है यहाँ पर बच्चों कोल्ड गैस लेनी है बच्चों। कोल्ड गैस का मतलब है बच्चों कि यहाँ पर जो है इस गैस के जितने भी एटम हैं वो अपनी ग्राउंड स्टेट में हैं, निम्नतम ऊर्जा स्तर में है बच्चों। ठीक है, आप इसको रूम टेम्परेचर पर भी ले सकते हैं। ठीक है बच्चों, अब हमने क्या करना है बच्चों, आप इसमें ध्यान देंगे। यहाँ पर हमने जो है वाइट लाइट ली है बच्चों, ये देखिए ये हमने वाइट लाइट ली, बल्ब लिया है यहाँ पर। ठीक है, इससे जो है हमको वाइट लाइट मिलेगी। और इसमें कितने कितने तरंग दैर्ध्य होंगे बच्चों, सात तरंग दैर्ध्य होंगे इसमें, V I B G Y O R, violet से और रेड तक बच्चों। ठीक है, अर्थात चार हजार एंगस्ट्रॉन्ग से अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉन्ग, ये जो विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम है उसकी एक छोटी सी पट्टी है। इसको बच्चों आप दृश्य प्रकाश, visibleLight भी कहते हैं, जो कि हमारी आंख में संवेदना प्रकट करती है। ठीक है बच्चों, और उसी से हमको ये दिखाई देता है बच्चों। अब हम क्या करेंगे, इस वाइट लाइट को, ठीक है बच्चों, इसमें सात, सात तो ये कलर है, लेकिन चार हजार से अठहत्तर सौ के बीच हमारे पास बहुत अनगिनत जो है क्या पाए जाएंगे, तरंग दैर्ध्य पाए जाएंगे बच्चों। और उनमें से सात जो हैं ये हमने यहाँ पे लिखे हैं। जब हम क्या करेंगे, कोल्ड गैस से व्हाइट लाइट को पास करेंगे तो क्या होगा बच्चों, इस कोल्ड गैस के जो एटम हैं वो कुछ एनर्जी को, कुछ एनर्जी को क्या कर देंगे, अवशोषित कर देंगे बच्चों। ये लिखो बच्चों, कुछ भाग गैस ने अवशोषित कर दिया, some portion absorbed by gas. ठीक है बच्चों, एनर्जी का कुछ भाग ये अवशोषित कर देंगे बच्चों। तो जो अवशोषित कर देंगे, ठीक है बच्चों, वो अपने में से जाने नहीं देंगे बच्चों। ठीक है बच्चों, अब देखिए बच्चों, यहाँ से हमारे पास जो है क्या आया था, ये सारा जो है तरंग दैर्ध्य हमारे पास था 4000 एंगस्ट्रॉन्ग से 7800 एंगस्ट्रॉन्ग हमारे पास था, लेकिन इसमें से कुछ वेवलेंथ को यहाँ एब्जॉर्ब कर दिया गया। ठीक है, कुछ एनर्जी को कोल्ड गैस के एटम ने एब्जॉर्ब कर दिया, वो बाहर नहीं निकलेगा बच्चों। ठीक है बच्चों, जो बाहर निकलेगा, ये देखिए, जो रिमेनिंग रेडिएशन, बचा हुआ विकिरण जो बाहर निकलेगा बच्चों, उसी को आप क्या कहते हैं, ABSORPTION SPECTRUM। ये देखिए बच्चों, तो क्या होगा बच्चों, कुछ ही भाग, कुछ ही तरंग दैर्ध्य जो हैं ये एटम क्या करेंगे, गैस के, वो एब्जॉर्ब करेंगे। जो वो एब्जॉर्ब करेंगे बच्चों, वो आपको स्पेक्ट्रम में काली रेखा द्वारा ये दिखाई दे रहा है बच्चों, ये देखिए, ये काली रेखाएं, तो ये रेखाएं कुछ ही रेखाएं होंगी और सारा वेवलेंथ, सारा विकिरण बाहर आ जाएगा बच्चों। ये देखिए, ये दिखाई दे रहा है जो मैंने रंगीन दिखाई दे रहा है, तो ये बहुत ज़्यादा प्रतिशत होगा बच्चों। तो हम कह सकते हैं कि जो अवशोषण स्पेक्ट्रम है वो लगभग क्या है, सतत है। ठीक है बच्चों, कंटिन्यूअस। तो बच्चों एक महत्वपूर्ण जो है जानकारी आपको मिल गई है कि अवशोषण स्पेक्ट्रम लगभग क्या होता है, सतत होता है, कंटिन्यूअस होता है बच्चों। लेकिन उत्सर्जन स्पेक्ट्रम सतत नहीं होता है, विविक्त होता है, लाइन स्पेक्ट्रम होता है। तो बच्चों ये बात समझ में आ गई। क्या होगा कि जब हम व्हाइट लाइट को कोल्ड गैस से पास करेंगे तो ये कुछ एनर्जी को एब्जॉर्ब कर देगा, अर्थात कुछ वेवलेंथ को बाहर जाने नहीं देगा। जो वेवलेंथ बाहर आएंगी, जो एनर्जी रेडिएट होगी बाहर, उसी को हम कहते हैं ABSORPTION SPECTRUM। और जो अवशोषित कर दिया है वो इस पृष्ठभूमि में काली रेखाएं दिखाई देंगी, अर्थात बहुत कम जो है तरंग दैर्ध्य को ये एब्जॉर्ब करेगा। इसका मतलब ज़्यादा से ज़्यादा जो है तरंग दैर्ध्य हमको प्राप्त हो जाएगा। इसका मतलब जो ABSORPTION SPECTRUM है वो लगभग क्या है, सतत है। क्या है बच्चों, लगभग सतत है, कंटिन्यूअस, लगातार है बच्चों। ठीक है बच्चों, तो इसमें ध्यान आपको ये देना है, ये कोल्ड गैस का मतलब ये है कि वहाँ पर एटम क्या होगा, निम्नतम ऊर्जा स्तर में होगा। ठीक है बच्चों, यदि हम हाइड्रोजन गैस को ले लें तो उसके एटम माइनस तेरह दशमलव छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा स्तर में होंगे, अर्थात निम्नतम ऊर्जा स्तर में होंगे। एक बात और आपको ध्यान देनी है बच्चों कि ABSORPTION SPECTRUM अर्थात अवशोषण स्पेक्ट्रम हमेशा निम्नतम ऊर्जा स्तर से होता है। ध्यान रहे बच्चों, ध्यान देना है, ABSORPTION SPECTRUM हमेशा निम्नतम ऊर्जा स्तर से ही होगा। ठीक है बच्चों, और उत्सर्जन स्पेक्ट्रम किसी भी एक्साइटेड, एक्साइटेड स्टेट से अर्थात उच्च ऊर्जा स्तर से भी हो सकता है। ठीक है बच्चों, अब मैं आपको आगे लिए चलता हूं बच्चों, फिर दोबारा मैं आपको इसको बताऊंगा बच्चों। इमिशन, इमिशन स्पेक्ट्रम, ठीक है, उत्सर्जन, उत्सर्जन संक्रमण या स्पेक्ट्रम, या क्या कह सकते हैं बच्चों, स्पेक्ट्रम। अब मैं दोनों की यहाँ पर तुलना कर रहा हूँ और आपको स्पष्ट रूप से आ जाएगा बच्चों। अब देखो बच्चों, उत्सर्जन स्पेक्ट्रम में आपको हॉट गैस लेनी है, एक्साइटेड एटम होंगे इसमें, अर्थात यहाँ पर हम जो है सामान्य प्रकाश के द्वारा इमिशन नहीं कर सकते हैं। आपको ध्यान देना है बच्चों, यहाँ पर आपको ध्यान देना है। इवन जो है सूर्य में जो है, सूर्य के प्रकाश में जो है आपको क्या मिलेगा, अवशोषण स्पेक्ट्रम मिलेगा। मैं बाद में बताऊंगा। यहाँ पर ये हॉट बॉडी होनी चाहिए, हॉट गैस होनी चाहिए, ये बहुत ज़्यादा गर्म होनी चाहिए बच्चों, तभी इससे रेडिएशन निकलेगा, तभी इमिशन होगा। लेकिन ABSORPTION, अवशोषण के लिए सामान्य प्रकाश भी, भी प्रयुक्त है। ठीक है, सामान्य प्रकाश से भी ABSORPTION हो सकता है, लेकिन इमिशन के लिए बहुत ज़्यादा टेम्परेचर की आवश्यकता होती है, अर्थात हॉट बॉडी होनी चाहिए। हॉट बॉडी ही क्या करेगी, रेडिएशन को इमिट करेगी। अब देखिए बच्चों, ये हॉट बॉडी है, हॉट गैस ले रखी बच्चों आपने, ठीक है। अब ये क्या करेगा, जब ये, ये, ये क्या करेगा, ये, ये रेडिएशन इमिट करेगा ऑन लूजिंग एनर्जी, ये एनर्जी को रेडिएशन के रूप में इमिट करेगा। ये देखो बच्चों, अब देखिए बच्चों, यहाँ पर देखिए इमिटेड रेडिएशन, ये रेडिएशन को क्या करेगा, इमिट करेगा। लेकिन यहाँ पर जो है क्या होगा बच्चों, जो इमिटेड रेडिएशन है वो फिक्स हो जाएगा। ठीक है, वो क्या हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा, क्योंकि जो है जब एटम को प्रयुक्त उपयुक्त ऊर्जा मिलेगी तभी वह उच्च ऊर्जा स्तर में जाने के बाद क्या करेगा बच्चों, वेव को, तरंग को इमिट करेगा। ठीक है बच्चों, तो इसमें फिक्स हो जाए। ये देखो बच्चों, और सारी पृष्ठभूमि, ये देखो सारी पृष्ठभूमि काली दिखाई दे रही है, अर्थात इसने निश्चित तरंग दैर्ध्य को ही इमिट किया। ठीक है बच्चों, ये देखिए एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, मैंने यहाँ पर तीन चमकीली रेखा बना रखी बच्चों। ये क्या है, चमकीली रेखा। ठीक है बच्चों, क्योंकि उत्सर्जन स्पेक्ट्रम में निश्चित तरंग दैर्ध्य ही आपको मिलते हैं। ठीक है बच्चों, तो इसलिए और अधिकांश भाग स्पेक्ट्रम का डार्क होता है। ये देखो बच्चों, पूरा मैंने डार्क बना रखा है, केवल तीन लाइन बना रखी हैं। इसका मतलब ये हो गया है बच्चों, यहाँ पर आपको ध्यान देना है। ठीक है बच्चों, जो, जो अवशोषण स्पेक्ट्रम में जो अवशोषित कर रखे हैं एटम ने, उसी को यहाँ पर ये काली रेखाएं हैं, तो यहीं पर उत्सर्जन स्पेक्ट्रम में ये इसी को वो क्या करेगा, इमिट करेगा। ठीक है, वही जो, जो अवशोषण स्पेक्ट्रम है, ध्यान दीजिए यहाँ पर महत्वपूर्ण है, जो अवशोषण स्पेक्ट्रम में अवशोषित कर रखे हैं परमाणु ने, ठीक है, ये काली रेखाएं हैं, वही उत्सर्जन स्पेक्ट्रम में आपको दिखाई देंगी और वो आपको क्या दिखाई देंगी बच्चों, चमकीली दिखाई देंगी। ध्यान देना है आपको कि जो अवशोषण स्पेक्ट्रम में जो परमाणु ने, एक बार फिर बता रहा हूँ, ये देखिए बेटे, ये काली रेखाएं देख रखी हैं, ये तो यहाँ परमाणु ने क्या अवशोषित कर रखी है और इसी को क्या करेगा, वो इमिट करेगा, इसी को क्या करेगा, इमिट करेगा और यही चमकीली रेखाएं दिखाई देंगी। और जो उसने यहाँ पे, यहाँ देखिए बच्चों, जो उसने यहाँ से ये इमिट कर रखा है, ये रेखाएं उसमें नहीं पाई जाएंगी। ठीक है बच्चों, इसलिए ये सारा भाग क्या हो जाएगा, काला हो जाएगा बच्चों। ठीक है बच्चों, तो ये है बच्चों उत्सर्जन स्पेक्ट्रम। ठीक है बच्चों, लेकिन ध्यान देना है बच्चों कि जो अवशोषण स्पेक्ट्रम है वो निम्नतम ऊर्जा स्तर से ही होगा, लेकिन जो इमिशन स्पेक्ट्रम है वो किसी भी उच्च ऊर्जा स्तर से हो सकता है। मैं आपको इसको आगे बताऊंगा। कल मैंने हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम आपको, इमिशन हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम आपको बताया था बच्चों। ठीक है बच्चों, अब मैं आपको हाइड्रोजन के स्पेक्ट्रम की ओर ले चलता हूं बच्चों, थोड़ा आपको ध्यान देना है, तब उसके बाद मैं इसके नोट्स बनाऊंगा बच्चों। तो बच्चों अब हम आते हैं हाइड्रोजन के ABSORPTION SPECTRUM पे। हाइड्रोजन परमाणु का अवशोषण spectrum, absorption spectrum of hydrogen atom. ठीक है बच्चों, अब बच्चों इससे पहले मैंने जनरल आइडिया आपको दे दिया है। हम क्या करते हैं बच्चों, ध्यान दीजिए, हम श्वेत प्रकाश को, अर्थात ये श्वेत प्रकाश है आपका, ठीक है बच्चों, इसका, इसका वेवलेंथ कहाँ से शुरू है बच्चों, 4000 एंगस्ट्रॉन्ग से, अर्थात ये वॉयलेट का है, ठीक है, 4000 एंगस्ट्रॉन्ग से 7800 एंगस्ट्रॉन्ग के बीच में ये हमारा व्हाइट लाइट है, श्वेत प्रकाश है। ये दृश्य भाग में आता है, बार-बार कहा जा रहा है दृश्य भाग, विजिबल पोर्शन है, ये स्पेक्ट्रम का एक छोटा सा भाग है, ठीक है बच्चों। अब हम क्या करते हैं बच्चों कि इस श्वेत प्रकाश को हाइड्रोजन गैस से भरी नलिका में प्रवेश कराते हैं बच्चों। तो होगा क्या बच्चों, ये क्या करेगा, कुछ यहाँ पर बहुत कम कह रहा हूं, कुछ उपयुक्त ऊर्जा के फोटोन को अवशोषित कर देगा और उसके बाद क्या करेगा, जितने बचे हुए हैं उनको रेडिएट कर देगा। इसलिए यहाँ पर क्या हुई थी बच्चों, बहुत ज़्यादा चमकीली रेखाएं मिलेंगी, ठीक है बच्चों। और जो अवशोषित कर दी हैं बच्चों वो आपको डार्क लाइनें मिलेंगी। उन्हीं डार्क लाइनों को हमने नीचे प्लॉट करना है बच्चों। एक बार फिर समझ आओ बच्चों, हमने श्वेत प्रकाश को इसमें से गुजारा, हाइड्रोजन से भरी नलिका में गुजारा। यहाँ पर श्वेत प्रकाश में 4000 से 7800 एंगस्ट्रॉम के बीच में जो है क्या है, तरंग दैर्ध्य हैं, बहुत ज़्यादा तरंग दैर्ध्य हैं इसके बीच में। तो ये क्या करेगा, सबको अवशोषित नहीं करेगा। इनमें से जो फोटोन है, बहुत ज़्यादा फोटोन होंगे, उनमें से कुछ ही फोटोन को ये अवशोषित करेगा और को ये क्या कर देगा, इमिट कर देगा। अर्थात ये सतत स्पेक्ट्रम ही बनाएगा, क्योंकि जो है इसने कुछ तरंग दैर्ध्य को ही अवशोषित किया है, दो तीन तरंग दैर्ध्य मान लीजिए, ठीक है बच्चों, दो तीन तरंग दैर्ध्य को ही ये अवशोषित करेगा और सबको क्या करेगा, इमिट कर देगा। ये मैंने पहले ही आपको बता दिया है बच्चों। लेकिन कौन से फोटोन करेगा, जो उपयुक्त ऊर्जा के हैं। अब उपयुक्त ऊर्जा कौन है बच्चों, जितने जो है क्या होगा, एनर्जी। ये देखिए बच्चों, जितनी एनर्जी होगी, यहाँ पर देखिए, यदि जो है उसको दूसरी कक्षा में जाने के लिए उसको ये ऋण तेरह दशमलव छः वोल्ट से ऋण तीन दशमलव चार वोल्ट अर्थात दस दशमलव दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी को ही वो एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है बच्चों। और मैं फिर आगे आपको लिए चलता हूँ। यहाँ पर देखिए इसने क्या किया, हमने श्वेत प्रकाश को क्या किया बच्चों, हाइड्रोजन से भरी नलिका में गुजारा, तो उसने कुछ वेवलेंथ को अर्थात उपयुक्त ऊर्जा के फोटोन को अवशोषित कर दिया और जितने भी जो हैं बाकी हैं उसको क्या कर दिया बच्चों को, इमिट कर दिया। लेकिन एक ध्यान देना है बच्चों आपको, कि उत्सर्जन सॉरी अवशोषण जो संक्रमण होगा हाइड्रोजन का वो निम्नतम ऊर्जा स्तर से ही होगा, अर्थात n बराबर वन से ही होगा और n बराबर वन से विभिन्न ऊर्जा स्तरों में होगा, अर्थात n बराबर एक से n बराबर दो, n बराबर तीन, n बराबर चार, n बराबर पाँच, n बराबर छः, सो ऑन। ठीक है बच्चों, केवल इसका मतलब ये हो गया है कि हाइड्रोजन के अवशोषण स्पेक्ट्रम में केवल लाइमन श्रेणी ही आपको प्राप्त होगी, दूसरी श्रेणी आपको प्राप्त होने वाली नहीं है, क्योंकि बच्चों मूलतया अवशोषण स्पेक्ट्रम निम्नतम ऊर्जा स्तर से होना है, n बराबर एक से ही होना है, n बराबर दो से नहीं होना है, क्योंकि n बराबर दो जो है प्रथम उत्तेजित अवस्था है जो कि बामर श्रेणी में आती है बच्चों। तो बच्चों अब बच्चों जो है मैंने यहाँ पर हाइड्रोजन का अवशोषण स्पेक्ट्रम जो कि लाइमन श्रेणी में आता है और आपको आता है बच्चों n बराबर वन, n बराबर टू, n बराबर थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, और ये लास्ट जो है मैंने डॉटेड बता रखा है ये आयनित अवस्था है। ठीक है बच्चों, अब क्या होगा बच्चों, देखो ये यहाँ पर मैंने आपको बता रखा है n बराबर वन से n बराबर वन से जो है क्या होगा, उपयुक्त ऊर्जा, अर्थात उपयुक्त ऊर्जा कितनी हो जाएगी बच्चों, यहाँ पर हम तेरह दशमलव छः और तीन ऋण तेरह दशमलव छः और ऋण तीन दशमलव चार का अंतर अर्थात डेल्टा ई, अर्थात डेल्टा ई बराबर E two minus E one. ठीक है बच्चों, अर्थात ई टू कितना है, ऋण तीन दशमलव चार और ऋण ऋण तेरह दशमलव छः इतना, तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, ऋण तीन दशमलव चार धन तेरह दशमलव छः और ये हो जाएगा दस दशमलव दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और अगर इतनी ऊर्जा जो है फोटोन के पास इतनी ऊर्जा अवशोषित कर दी तो वो फोटोन कहाँ चला जाए, वो, वो इलेक्ट्रॉन कहाँ चला जाएगा बच्चों, n बराबर दो में चला जाए। उसी प्रकार से n बराबर तीन, n बराबर चार, n बराबर पाँच, इस प्रकार से। तो यहाँ पर हमको कौन सी श्रेणी अवशोषण स्पेक्ट्रम में हमें केवल लाइमन श्रेणी ही प्राप्त हो रही है, ये आपको ध्यान देना है। अवशोषण स्पेक्ट्रम हमेशा निम्नतम ऊर्जा स्तर से ही होता है। ठीक है बच्चों, निम्नतम ऊर्जा स्तर से ही होता है, ये आपको ध्यान देना है। और जो उत्सर्जन संक्रमण है वो एक्साइटेड, एक्साइटेड स्टेट से, उत्तेजित अवस्था से भी हो सकता है। मैं इसको आपको आगे बताने वाला हूं बच्चों, तो आप इसमें ध्यान देंगे। अब बच्चों आपको देखना है कि हमने क्या कहा बच्चों कि अवशोषण, अवशोषण संक्रमण केवल निम्नतम ऊर्जा स्तर से, निम्नतम ऊर्जा स्तर से ही होगा। ठीक है बच्चों, अर्थात n बराबर वन से n बराबर टू, थ्री, फोर, फाइव और सो ऑन। ठीक है बच्चों, इसमें होगा। लेकिन अब मैं आपको ये बताने वाला हूं बच्चों कि सूर्य के, सूर्य के प्रकाश में, जो सूर्य में जो है बच्चों, बामर श्रेणी का अवशोषण संक्रमण भी प्राप्त होता है। ठीक है बच्चों, अब मैं आपको सूर्य के प्रकाश की बात करता हूं बच्चों। ये सूर्य का प्रकाश है, सूर्य है और इसका टेम्परेचर जो है बहुत ज़्यादा होता है, सूर्य का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है। तो इसमें क्या होता है, जो एटम है, जो एटम है वो n बराबर दो में भी रहते हैं, n बराबर दो में भी रहते हैं, अर्थात इतनी एनर्जी उनको मिली होती है कि वो अपनी प्रथम एक्साइटेड जो अवस्था है, जो उसकी एक्साइटेड अवस्था है, प्रथम एक्साइटेड अवस्था है, उसमें भी रहते हैं। ध्यान दो बच्चों, सूर्य में क्या होता है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होने के कारण जो एटम है वो निम्नतम ऊर्जा स्तर में न होकर वो दूसरे ऊर्जा स्तर में रहता है। तो तब क्या होगा, इसमें बामर अवशोषण भी आपको प्राप्त होगा। तो इस प्रकार सूर्य के प्रकाश में जो है आपको इस प्रकार से प्राप्त होना, होने वाला है बच्चों। इधर देखिए, ध्यान दीजिए, n बराबर दो केवल सूर्य के प्रकाश में ही होगा बच्चों। ये n बराबर दो, n बराबर तीन, n बराबर चार और n बराबर पाँच, ये आप देख रहे हैं बच्चों। ठीक है बच्चों, यहाँ सूर्य के प्रकाश, सूर्य में क्या है बच्चों, ज़्यादातर क्या है, हाइड्रोजन गैस है, हाइड्रोजन गैस है। ठीक है बच्चों, तो हाइड्रोजन गैस होने के कारण इसके एटम जो क्या होते हैं, अत्यधिक जो हैं टेम्परेचर के कारण, अत्यधिक टेम्परेचर के कारण n बराबर दो में भी रहते हैं। तो अब क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर हमको बामर, बामर, बामर अवशोषण स्पेक्ट्रम भी मिलेगा। ठीक है बच्चों, n बराबर दो से तीन में, n बराबर दो से चार में और n बराबर दो से पाँच में भी हमको ये प्राप्त होगा। तो यहाँ पर क्या मिल गया बच्चों, बामर श्रेणी, बामर श्रेणी के लिए अवशोषण स्पेक्ट्रम, अवशोषण स्पेक्ट्रम बोलो या संक्रमण बोलो, ठीक है बच्चों। तो क्लियर हो गया बच्चों। आपको कंपटीशन में पूछा जाता है कि क्या, क्या अव-, अवशोषण इस, संक्रमण जो है n बराबर दो से भी हो सकता है, तो हो सकता है, लेकिन उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा टेम्परेचर, बहुत ज़्यादा एनर्जी की आवश्यकता होगी, अर्थात वो सूर्य में ही संभव है बच्चों। ठीक है बच्चों, ये सूर्य के प्रकाश में आपको बामर श्रेणी का अवशोषण स्पेक्ट्रम भी प्राप्त हो जाता है। क्यों प्राप्त होता है? क्योंकि वहाँ पर जो है सूर्य का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होने के कारण हाइड्रोजन की जो एटम है वो n बराबर वन अर्थात निम्नतम ऊर्जा स्तर में न होकर कहाँ चले जाते हैं बच्चों, कुछ कहाँ चले जाते हैं, n बराबर दो में भी प्रथम एक्साइटेड अवस्था में भी चले जाते हैं और उसके बाद ऊपर की अवस्थाओं में फोटोन को अवशोषित करते हैं और आपको बामर श्रेणी के लिए अवशोषण संक्रमण प्राप्त होता है। ठीक है बच्चों, अब देखिए बच्चों, थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि जो है यहाँ पर जो है जो उत्सर्जन संक्रमण है वो जो है जरूरी नहीं है कि वो कहाँ से शुरू हो बच्चों, वो जरूरी नहीं है कि वो n बराबर एक से ही शुरू हो। अवशोषण संक्र-, सॉरी, उत्सर्जन संक्रमण के लिए निम्नतम ऊर्जा स्तर का होना जरूरी नहीं है। थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ बच्चों, जल्दी जल्दी मैं आपको ये बता देता हूँ बच्चों। देखिए ध्यान दीजिए बच्चों, यहाँ पे आपको यहाँ पर ध्यान देना पड़ेगा, लास्ट में इसको समझना होगा। देखिए बच्चों, ये n बराबर, n बराबर क्या है, एक है। ये n बराबर क्या है बच्चों, दो है। ये n बराबर क्या है, तीन है। तीसरी, ये प्रथम उत्तेजित अवस्था, ये द्वितीय उत्तेजित अवस्था, ये तृतीय उत्तेजित अवस्था n बराबर चार कह देंगे, ये तीसरी उत्तेजित अवस्था n बराबर पाँच कह देंगे। और इस प्रकार से ये लाइनें बहुत नज़दीक जाती जाती हैं और आपको लास्ट में n बराबर इन्फिनिटी। अब देखिए बच्चों अवशोषण, अब यहाँ पर क्या होगा बच्चों, यहाँ पर क्या होगा, अब मैं आपको उत्सर्जन संक्रमण बता रहा हूँ। ठीक है बच्चों, तो n बराबर एक में भी हो सकता है। ये देखो n बराबर एक, ये देखिए n बराबर एक में मैंने दिखा दिया बच्चों, मैं कम दिखा रहा हूँ। तो ये लाइमन श्रेणी देखो, तो n बराबर दो से n बराबर दो में भी होता है। ये देखिए बच्चों n बराबर, ये देखो दो में भी ये बामर श्रेणी आपको मिल गई है बच्चों। ठीक है बच्चों, इसका मतलब ये है कि उत्सर्जन जो संक्रमण है वो जो है क्या हो सकता है, उच्च, उच्च ऊर्जा स्तरों से भी हो सकता है। ठीक है बच्चों, n बराबर दो, n बराबर दो से ये देखो, जब n बराबर दो में क्या होगा, n बराबर दो से जो है क्या होगा, ये ऊपर जाएगा और वहां पर ये, ये जो इलेक्ट्रॉन ऊपर जाएगा n बराबर तीन में दस की घात ऋण आठ जो है सेकंड वहां रहेगा और तुरंत जो है क्या होगा, अपने n बराबर दो में आ जाएगा। ठीक है, n बराबर दो में आ जाएगा, इसका मतलब n बराबर दो में भी वो है। ठीक है बच्चों, n बराबर दो में भी है जो है बच्चों परमाणु, इलेक्ट्रॉन n बराबर दो में भी है। तो ये केवल किसमें संभव है बच्चों, उत्सर्जन इस संक्रमण में। ठीक है बच्चों, ठीक है, तो ये क्लियर हो गया कि जो अवशोषण है वो निम्नतम ऊर्जा स्तर से ही होगा और जो उत्सर्जन है वो किसी भी उत्तेजित अवस्था से हो सकता है बच्चों। तो बच्चों बहुत बहुत धन्यवाद आपको, आपने जो है इसका, इसको एंजॉय किया और मुझे आशा है कि आपको ये समझ में आ गया होगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों।